नमस्कार साथियों, डॉक्टर उमंग खना उम्योपेथि क्लीनिक के इस प्रोग्राम में इस पर फिर आपका स्वागत है, साथियों आज हम बात करेंगे स्टेच मार्स के विशय में जो कि बहुत ही बड़ी कॉस्मेटिक समस्या है, खास तोर से हम नों की घर की महिलाओं में कि जब वहाँ अपने पारिवारिक दायत को पूरा करती है, यानि कि जब उनका खास तोर से डिलेवरी होती है, बच्चे होते हैं, उसके दोरान जो उनके है इस्टेच मार्स हो जाते हैं, वहाँ इससे बहुत परिशान रहती हैं हम आपको बताएंगे इस्टेच मार्स को खत्म करने की पांच कारगर होमियोपेटिक दवाएं, यहाँ दवाएं जो आपको इस समस्या से और एक मांसिक बोज से आपको निकाल के बाहर कर देंगे और आपके इस्टेच मार्स को ठीक कर देंगे, थोड़ा वक्त जरूर नेम एस्टी एक्रिफिका होता है, यहाँ जो है वहाँ जो टेबर स्टिशनरी कहती है, मेडिकल की वाहिया कहती है कि चौदा इंच के लगभग की लाइंस होती है, जो कि पिंकिश वाइट या ग्रेइश होती है, जो आपके बाडी में स्टेच में हो जाती है, यहाँ बच्चों में अचानक उनकी हाइट ग्रो करने लगते तो उनके हो जाती है, लेकिन यहाँ पुरी तरह ठीक होने वाली समस्या है, इसलिए आपको बहुत चिंतित होने की जरूरत नहीं है, इसके सिम्टम्स के साथ क्यों बात कर लेते हैं, इसके सिम्टम्स आपको यहाँ स्ट्रीक्स फोल्ड और जॉइंट्स के जहां पर फोल्ड होते हैं, वहाँ पर आपको स्ट्रीक लाइन्स की दिखेंगी, खिची हुई दिखेंगी, पिंकिश वाइट या ग्रेश कलर की होंगी, यहाँ ही स्ट्रेच मांक्स होते हैं, बात कर लेते हैं इसके कारणों की, इ होता है जब माल देखेें जब प्रेग्णि सी के टाइम पे टैम पर evitar बेबी को इस बनाने के लिए चब maila में जो है टनी में्ढ को रोग तки है को जो बॉडिया का कॉल्लिय套 प्रोटीन होता है अधी वहां connective tissue उस growth को नहीं कर पाता है और वहां पर यहां streaks आने लगती है जिसका की बहुत बड़ा cause vitamin C की कमी होता है इसलिए डॉक्टर आप लोगों को vitamin C के tablet या capsule भी लिखता है pregnancy के वक्त पे या फिर जीमिंग बहुत जादा कर रहे हैं या बच्चे जिनकी growth बहुत जादा हो गए तो central point यह है कि जब आपका body cope up नहीं कर पाता है उस growth से जो आपके body में हो रही है तभी यह stretch marks होते हैं और यहां पूरी तरह ठीक होने वाली बात है हम आपको बताएंगे इन stretch marks को खतम करने की पांच कारगर होमियोपेथिक दवाएं जो कि इसको ठीक कर देंगी दवा बताने से पहले हम आपको बता दें कि यहां दवाएं बिना कुसल जी की सक से पूछे न लीजेगा कोई भी दवा होमियोपेथिक ही हो किसी को से प्रस्ट्राइब करा के ही दवा को लीजेगा बताते हैं साथियों आपको stretch marks को ठीक करने की 10 कारगर होमियोपेथिक दवाएं यह यह कहें 5 कारगर होमियोपेथिक दवाएं क्योंकि यह 5 दवाएं आपको ठीक कर देंगी साथियों नमबर एक दवा जो आपके स्ट्रेच मार्स को खतम करने की है होमियोपैथी में वहाँ है थायो सिनमिनम 30 अगर आपके स्ट्रेच मार्स हैं तो आप थायो सिनमिनम 30 पावर की दवा ले लें इसकी दो दो बूंद आप दिन बार लें आप देखेंगी कि आपके जो प्रिग्न स्ट्रेच मार्स खतम हो जाएंगे इन दवाओं को आप 6-8-10 महिना कॉंटिन्यू रखें तो थायो सिनम थाटी नंबर एक दवा है आपके स्ट्रेच मार्स को खतम करने के और आपके जो बोज आप पे पड़ा है अपने समाजिक डायत को पारिवारिक डायत को निभाते वकत उसके बाद जो आपके बाड़ी में डिरेंडमेंट हुआ है उसको ठीक करने का ये सबसे बहतर उपाय है आप इसको करके राप्राप्त कर सकते हैं फिर साथियों दूसरी दवा होगे उपैथी में जो है स्ट्रेच मार्स को ठीक करने की वहाँ है सालीसिया आप सालीसिया 30 पावर में दो दो बून दिन में तीन बार ले सकती है इससे भी आपके स्ट्रेच मार्स खतम हो जाएंगे सालीसिया के मरीज को ठंड़क जादा लगती है उसके हतेली और पाउं के तलबे से पसीना बहुत आता है आप एक चीज़ और कर सकती है आप ये सालीसिया दवा को 3X पावर में सालीसिया ले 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 और उसके जो टेबलेट्स होते हैं उसको ग्लिसरॉल में डिजॉल्व कर ले वो ग्लिसरॉल आपको बजार में मिल जाएगा बहुत महंगा नहीं होता है छोटी बाटल ले लीजेगा उन्हें कम से कम एक चमच ग्लिसरॉल में 10 टेबलेट दालने उसको dissolve कर लें और उस solution को आप daily अपने stretch marks पर लगाएं उससे और silesia के oral seven से आपके stretch marks बहुत जल्दी चले जाएंगे तीसी रवा साथियों जो stretch marks संबन्दित आती है बहुत कारगर वहाँ कलकेरिया फ्लोर आप कलकेरिया फ्लोर 66 पावर की चार गोली दिन में चार बार लेना शुरू कर दें इससे जो आपके टिशू में रिजेज आ गए हैं stretch marks हुए वहाँ पे बरो ऐसी हो गई है और क्रैक्स हो गए वहाँ पुरी तरह खतम हो जाएंगे और आपकी स्किन हील अप होके एक लास हो जाएगी और stretch marks का निसान हमेशा के लिए खतम हो जाएगा फिर साथियों एक दवा आती हुम्योपेथी में बर या castor oil में डाल कर आप अपने stretch marks पर लगा लें कुछ महीने आप ये process करते रहेंगे और कुछ वक्त बात आप देखेंगे कि आपके stretch marks पूरी तरह खत्म हो गए फिर साथियों एक दवा आती है stretch marks को खतम करने की यानि कि आपके इस कार हुए portion को हील करने की वहाँ है और उसको आप अपने stretch marks को लगा लें खोले वक्त में आप देखेंगे कि आपके stretch marks चाने लगे ये कुछ दवाएं थी आपको जैसा मैंने कहा कि जो पारिवारिक बोज आपने उठाया हला कि वो बोज नहीं है लेकिन कुछ लोगों को महसूस होने लगता है कुछ महिलाओं को कि यह इसके बाद हमें stretch marks हो गए और एक उन्हें अफसोस रहे जाता है तो यह दवाएं आपके उस अफसोस को खत्म कर देंगी क्योंकि जब ना stretch marks रहेंगे ना अफसोस रहेगा आपको इसके अलावा हमने एक वीडियो में आपको बहुत अच्छा बताया था जो हमने इ इसमें तांबे में रखे हुए पानी आज से 10 दिन तांबे में रखे हुए पानी को अपनी हतेली पे लेके थोड़ा सा नीबू उसमें नी चोड़के उस पानी को अगर आप अपने stretch mark पे लगा लेते हैं तो भी आप करिसमाई result देखेंगी जादवी result देखेंगी यानि कि अपने stretch marks आपके बहुंग जल्दी चले जाएंगी है आप दवाई करें साथ भी उसका भी करें और हमको बताएं आपके stretch marks गए कि नहीं आपके मन में कोई query हो तो हमारे notification panel में अपनी query को आप लिख सकते हैं या फिर हमारे WhatsApp नंबर 94-915-84303 पर आप अपने query WhatsApp कर सकते हैं को प्रसिस करेंगे आपको संतोस्चना जवाब दे पाएं आप इतनी देर हमाई साथ रहें आपने इस वीडियो को देखा इसके लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद वीडियो पसंद आया उसको शेयर ज़रूर करिएगा चैनल को औरों को सब्स्राइब करने के लिए प् Kछ successes करने कुन देल करों करुमत करुमत सैनल को सब्सक्राइब करुमत तरों करुमतिकर करुमत बहुत दों को सब देल करूहर। जड़ास प्लावास झाल